साथियों, यदि आप हमारे रेगुलर यूजर हैं और आप लगातार हमारी V B A की सीरीज़ देख रहे हैं तो आपने देखा होगा कि अभी तक जो हम V B A array सीख रहे हैं वो सारा हम वन डायमेंशनल सीख रहे हैं। यानी कि यदि हमने यदि स्टैटिक अरे किया है तो भी और डायनेमिक अरे बनाया है तब भी हमने जितना भी सीखा है अरे का अब तक ये वन डायमेंशनल था। अब हम सीखेंगे टू डायमेंशनल, और ये टू डायमेंशनल अरे क्या होता है ये जानेंगे इस वीडियो में, तो इसमें अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer gyan guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो देखिए, वन डायमेंशनल और टू डायमेंशनल में क्या फ़र्क होता है सबसे पहले ये जान लें। हम यहाँ पे काम कर रहे हैं इस सीट में, तो सबसे पहले मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ। ठीक है, इस प्रकार से हमारे पास डाटा था, दो टेबल हमने ले रखी है। अगर हमने अरे बनाना है इनका तो हम एक बार इसका अरे बना लेते हैं, एक बार इसका अरे बना लेते हैं। ठीक है, तो ये हो गया हमारे पास एक बार में एक टेबल का अरे जिसके अंदर हमारे पास सिंगल कॉलम्स हैं। टू डायमेंशनल में हमने एक बार में एक से ज़्यादा कॉलम का अरे बनाना है। जैसे कि एग्जांपल के लिए मेरे पास यहाँ पे ये एक सीट ली हुई है मैंने, और यहाँ पे मैंने अरे बनाना है एक बार में इन सभी का। वो आपके पास दो कॉलम्स हो सकते हैं, तीन हो सकते हैं, चार कॉलम हो सकते हैं और कुछ रो हो सकती है। वो करेंगे रो बाई कॉलम कि हमारे पास रो कितनी है, कॉलम कितने हैं। फिलहाल मैं ये फिक्स लेके बताऊंगा, आप इसको डायनेमिक बनाना चाहते हैं तो मैंने डायनेमिक किस प्रकार बनाएंगे वो वीडियो पहले अपलोड किए हुए आपने सीख लिए होंगे, और यदि नए हैं तो ऊपर आई बटन पे आपको उनका लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास कितनी रो हो गई, हेडर रो समेत हम देखते हैं हमारे पास छः रो हैं और तीन कॉलम है। तो हम किस प्रकार लिखेंगे, सबसे पहले हम V B A open कर लेते हैं। हमारे पास विंडो ओपन हो गई, साथ में हमारे पास लोकल विंडो भी आ गई। तो लोकल विंडो को अभी हमने यूज़ में नहीं लेना है, तो लोकल विंडो को मैं बाहर निकाल के बंद कर देता हूँ थोड़ी देर के लिए। और यहीं पे आते हैं, इसी में चेंजमेंट कर लेते हैं जो हमने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि हम अरे के घटकों पे किस प्रकार से काम करेंगे। इसको मैं हटा देता हूँ। नाम रखेंगे वही माई अरे हमारा नाम है। कोडिंग के लिए आप थोड़ा सा ध्यान से देखना, बिल्कुल सिंपल आएगा। सबसे पहले हम एक वेरिएबल ले लेते हैं डिम अरे, और अरे को हम ब्लैंक छोड़ लेते हैं। अगर हमने उसको डायनेमिक बनाना है तो डायनेमिक भी बना सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ इसलिए मैं यहाँ पे अरे का साइज़ डालूंगा। और साइज़ डालता हूँ, मेरे पास रो है छः, कोमा कॉलम है तीन, ब्रैकेट क्लोज। अब आप सोचोगे यदि हमने छः और तीन डाल दिया तो छः से तीन तक का साइज़ हो गया। नहीं, वो हम ऐसे नहीं लिखते, उसके लिए हम डैश यूज़ करते हैं। बाय the way हमने यहाँ पे चार लिख दिया तो हमारे अरे का साइज़ फोर हो गया। और इसको चार लिख सकते हैं या हम लिख सकते हैं ज़ीरो टू फोर या हम लिखें वन टू फोर। तो ये एक अरे का साइज़ हो गया। और यदि हम यहाँ पे कोमा डाल के, पहले हमारे पास छः है, मैंने छः लिख दिया, कोमा, फिर हम करेंगे वन टू थ्री हमारे पास कॉलम हो गए। इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं या फिर शॉर्ट में मैंने आपको बता रखा है, हम सीधा कर देंगे six comma three, three column है, और इसको हम कर देंगे एज स्ट्रिंग, करेक्ट। ये अरे नहीं लेगा, यहाँ पे हमने इसका नाम चेंज करना पड़ेगा क्योंकि अरे इसका अपना वर्ड है, तो हम इसको अरे वन कर लेते हैं। क्लियर। अब हमने लूप चलाना है, तो लूप चलाने के लिए हम करेंगे फोर एक्स इक्वल टू कितनी रो है, वन टू सिक्स, छः रो है, तो हमने x लिया है तो x को भी हमने डिफाइन करना पड़ेगा। हम करेंगे डिम x as long, सही है। अब ये लूप हमारा चलेगा, इसके लिए मैं कर लेता हूँ इसको तो क्लोज, पहले क्लोज कर लेते हैं तो अच्छा रहता है। नेक्स्ट x, ये हमारा पहला लूप चला एक से छः तक रो का, लेकिन जब पहला चलेगा एक पे आएगा तो इसको हमने पहले लूप को थ्री टाइम चलाना है। तो आप समझ गए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक लूप और देंगे सब लूप का। सब लूप भी हमने आपको समझाया है कि सब लूप के अंदर पहले सेकंड वाला लूप चलेगा और फिर फर्स्ट वाला लूप चलेगा। तो यहाँ पे जैसे ही पहला लूप यहाँ पे आ गया तो पहले कौन सा क्लियर होगा, सेकंड वाला, यानी कि पहली रो के अंदर पहले इन तीनों को रन करेगा, उसके बाद फिर सेकंड रो, फिर इन तीनों को रन करेगा, है ना। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे फिर से हम यूज करेंगे फोर, एक और वेरिएबल लेंगे, यहाँ पे ले लेते हैं y equal to one two, कितने कॉलम है, थ्री हो गया। इसको भी डिफाइन कर देते हैं, यहीं पे हम कोमा यूज करेंगे और यहाँ पे कर देंगे y as long, ये भी क्लियर, और इसको भी क्लोज कर लेते हैं, नेक्स्ट y, साथ के साथ क्लियर हो गए। अब जो हमारा लूप चलेगा वो ये सेकंड वाला, तो यहाँ पे हम अपना अरे लेंगे। हमारा अरे क्या है, अरे वन, दो वेरिएबल लिए x and y equal to cells, x हमने रो के लिए लिया, y column के लिए लिया, तो सेल्स हमारा row comma column bracket close dot value. अब यहाँ पे देखिए हमने c column के लिए लिया, तो क्या करेंगे हम एक बार और यूज करेंगे c as long. यदि आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं कि आप कॉलम के लिए अलग से वेरिएबल डिफाइन नहीं करना चाहते हैं, तो हम कॉलम वाला वेरिएबल यहाँ से हटा देंगे और c की जगह हम डाल देंगे y को, कि y भी कॉलम के लिए, तभी हमारा चल जाएगा। अब y हमारा चल गया, तो यहाँ पे हमने क्या करना है, सबसे पहले तो रो बतानी है हमने, रो इक्वल टू वन।
रो बराबर एक, जैसे फिर सेकंड लूप जाएगा तो वो सेकंड रो हो जाए। इसी प्रकार यदि आप यहाँ पे सी ले रहे हो कॉलम के लिए, अलग वेरिएबल डिफाइन कर रहे हो, तो आपको सी को भी सी इक्वल टू वन करना पड़ेगा। और यदि आपने वाई ले लिया कॉलम को तो यहाँ पे तो अब कॉलम की वैल्यू बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, तो इसको हम नहीं बताएंगे। अब काम हो गया, चेक कर लेते हैं। आप इसको चेक कीजिए, मेरे हिसाब से तो काम नहीं हुआ है, एक बार चला के दिखा देते हैं इसको। हम व्यू में जाएंगे और यहाँ पे मैं करता हूँ लोकल विंडो को ओपन और अब कोड को करते हैं रन। यहाँ पे सबसे पहले तो वेरिएबल not define आ गया, हमने कौन सा वेरिएबल, हमने आर ले लिया, आर को डिफाइन नहीं किया है कहीं भी, है ना। स्टॉप करते हैं, हमने सी को तो पहले कर दिया था, आर को नहीं किया है, आर एज लॉन्ग। और अब फिर से रन करेंगे एफ एट, मॉड्यूल थ्री में अरे वन हमारा आ गया, अरे वन से ही हमने किया था चालू। फिर से करेंगे एफ एट। अब जो हमने रो था, रो बराबर वन, पहली रो हमारे पास काउंट हो जाएगी, पहली रो शुरू हो गई, ठीक है। यहाँ पे जीरो है, एफ एट करेंगे तो वन रो पे यहाँ पे पहुँच जाएगा। एक्स बराबर वन टू सिक्स टाइम ये चलेगा पहला लूप। पहले तो इस जगह देखो वाई की वैल्यू, एक्स की वैल्यू जीरो है, वाई की वैल्यू जीरो है ना। जैसे हम एफ एट करेंगे तो अब यहाँ पे एक्स की वैल्यू वन हो गई, क्योंकि पहली रो में हम यहाँ पे पहुँच गए। यहाँ पे एक्स वन दिखा रहा है ना, और आर भी वन हमारे पास आ चुका था। अब बच गया वाई, यहाँ से वाई चलेगा वन टू थ्री, ये तो हमारा वन चल गया एक बार। अब ये तीन टाइम ये लूप चलेगा। आप यहाँ पे अरे पे जाकर देखते हैं, हम यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अरे के अंदर अब दिखा रहा है array one, array two, array three, array four, array five, array six, six time array चलेगा। लेकिन पहले अरे के अंदर हमारे तीन लूप और चलने हैं तीन बार। इसको प्लस साइन क्लियर करेंगे तो देखो array one by one equal to, अभी नहीं दिखा रहा है क्योंकि अभी हमने इसको नहीं चलाया। इसी प्रकार यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, तो अरे वन में अरे वन बाई वन, क्योंकि पहली रो में पहला सेल, फिर अरे वन बाई टू पहली रो में दूसरा सेल, फिर अरे वन बाई थ्री पहली रो में तीसरा कॉलम। इसी प्रकार दिखाना चाहिए। तो एक बार हम करते हैं एफ एट, यहाँ पे आ गया एक्स वन वाई वन और यहाँ पे रो वन और वाई वन। करते हैं एफ एट, सही काम हो गया। फिर से ये दूसरा लूप ही पहले चलेगा। यहाँ पे अब क्या हो जाएगा, एक्स तो वन ही रहेगा लेकिन वाई टू हो जाएगा, हो गया वाई टू। यहाँ पे रो वन रहेगा, वाई टू रहेगा, ठीक है। तो फिर से करते हैं एफ एट, आगे क्वांटिटी वापस, अब क्या आना चाहिए, अमाउंट, फिर से एफ एट करेंगे, आ गया, वेरी गुड। अब फिर से पहले लूप पे जाएंगे, फिर से हम करते हैं एफ एट। अब क्या हो जाएगा, अब हमारा एक्स टू हो गया, जो हमारा एक्स था ये एक्स टू हो जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे आके देखते हैं हम, इस जगह पे देखो एक्स टू आ गया, नीचे भी आप देख सकते हैं लोकल विंडो में एक्स टू। इसको थोड़ा सा ऊपर उठाता हूँ मैं लोकल विंडो को, देखो एक्स टू आ गया, लेकिन एक गलती आपको यहाँ पे दिख रही होगी, अभी भी रो वन दिखा रहा है। क्या ये गलत है या सही है? देखते हैं, आगे करते हैं एफ एट। यहाँ देखिए एक्स टू और वाई वन सही है। यहाँ पे आना चाहिए अब रो टू, लेकिन क्या आ रहा है, रो वन आ रहा है और वाई टू ही आ रहा है, यानी कि अभी भी पहली वाली रो का ही उठाएगा। क्या देखते हैं एफ एट, देखिए यहाँ पे फिर से आइटम उठा लिया, जबकि क्या उठाना चाहिए, ये दूसरा नाम उठाना चाहिए दूसरी रो का। हम इस पे चलेंगे तो ये सब जगह यही दिखाएगा, item quantity amount, item quantity amount. आप कुछ समझे हमने क्या करना है? नहीं समझे? मैं बता देता हूँ। हमने यहाँ पे रो को चेंज करना है। जैसे ही एक बार रो आ गई उसके बाद ये रो नंबर दो हो जाए तो ये लूप जैसे ही ख़त्म होगा, हमारा ये लूप वाई जैसे ही नेक्स्ट हुआ और यहाँ पे आके हम कर देंगे r equal to r plus one. आ गया ध्यान में, सिंपल। अब रन करते हैं इसको हम फिर से, हम वापस आएंगे F eight F eight F eight, इसको पूरा ओपन कर लेते हैं हम, यहाँ पे सारा ओपन कर देंगे, ठीक है, सारा हमने ओपन कर लिया। अब करेंगे वापस एफ एट एफ एट, वहीं उसी पोजीशन पे आ जाएंगे। फिलहाल वही दिखाएगा फर्स्ट वाला, F eight item F eight F eight हो गया। अब आर बराबर आर प्लस वन, यानी कि अब हमारा जो आर हमारी रो वन था वो अब क्या हो जाएगा, रो टू हो जाएगा। हम करते हैं एफ एट और नेक्स्ट, तो अब देखो यहाँ पे आर हमारा टू हो चुका है। अब दूसरी रो के अंदर जाएंगे और एफ एट करेंगे तो अब देखो यहाँ पे क्या हो गया, दूसरा आइटम उठा लिया। अब इसको फटाफट चलाएंगे तो ये एक्यूरेट सही चलता चला जाएगा। देखो मैं फटाक से इसको रन कर देता हूँ, है ना, सारा हमारा और एंड सब। तो टू डायमेंशनल में हमने रो और कॉलम को रो बाई कॉलम उस हिसाब से हमने लिखना है। हमने सिक्स बाई थ्री लिखा है क्योंकि हमारे पास सिक्स रो थी और थ्री कॉलम्स थे। यदि हमको भविष्य में ये आगे बढ़ाने पड़ सकते हैं या कम करने पड़ सकते हैं तो हम इसको डायनेमिक बना देंगे, और डायनेमिक मैंने बता रखा है, वो वीडियो आप जरूर देखें। ओके, उम्मीद करूंगा साथियों वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं, हमारे वीडियोज़ को अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें, और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। फिर से मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।